दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री Anil Deshmukh दोस्तों अंडरग्राउंड हो चुके हैं, लापता हो चुके हैं और इसे लेकर दोस्तों एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट यानी कि ईडी की तरफ से एक बहुत ही चौंकाने वाला जो है बयान निकलकर सामने आया है। दरअसल ईडी के सूत्रों ने जो है दावा किया और इसे लेकर एएनआई ने ट्वीट किया है और उन्होंने बताया है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के सूत्रों का यह कहना है कि Anil Deshmukh की अभी लोकेशन क्या है, Anil Deshmukh कहां पर हैं, उनका कुछ भी जो है अता पता नहीं है। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने कहा है कि वो Anil Deshmukh से कनेक्ट में नहीं है। दोस्तों ये बहुत ही हैरत वाली बात है कि Anil Deshmukh को एक के बाद एक चार सम्मन भेजे गए हैं, बावजूद उसके Anil Deshmukh जो है ईडी के सामने पेश नहीं होते हैं पूछताछ के लिए। और इस वक्त जो खबर आ रही है उसके मुताबिक एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट उनकी लोकेशन को जो है पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार वो कहां पर छिपकर कहां पर दुके हुए हैं, क्यों नहीं एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के सामने जो है आ रहे हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि आज Anil Deshmukh के मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है, जिसमें उन्होंने ये एक दरअसल पिटीशन फाइल की थी और उसमें कहा था कि किसी भी तरीके की दंडात्मक कार्रवाई को लेकर उनके अगेंस्ट में कोई कार्रवाई न करे सीबीआई या फिर ईडी। और सुप्रीम कोर्ट ने पिछली सुनवाई में ये उनकी दरअसल दलील को खारिज करते हुए ये कह दिया था कि ईडी और सीबीआई अपनी कार्रवाई धड़ल्ले से कर सकती हैं। जिसके बाद में ईडी ने उन्हें चौथा सम्मन भेजा था, लेकिन चौथे सम्मन में जो है उन्होंने एक लेटर लिखकर उल्टे ही एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के ऊपर गंभीर आरोप लगा दिए थे कि उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है, जो ईडी की तरफ से जांच की जा रही है वो दरअसल निष्पक्ष नहीं है। तो कल लेटर लिखने के बाद अब Anil Deshmukh कहां पर गायब हो चुके हैं, वो किधर छिपकर बैठे हुए हैं, इस बात की जानकारी एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को नहीं है। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से दोस्तों जो है ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया गया है और कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट में आज उनके मामले को लेकर सुनवाई चल रही है। उम्मीद ये की जा रही है ईडी की तरफ से कि अगर आज Anil Deshmukh के अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट जाता है तो हो सकता है Anil Deshmukh जो है अब पूछताछ के लिए जो है अब कॉपरेट करें एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट से। तो दोस्तों मुझे ये समझ में नहीं आता कि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट इतनी बड़ी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी होने के बावजूद भी बार-बार इतनी लाचार क्यों दिखाई दे रही है। इसके पीछे आखिर दोस्तों वजह क्या है? ईडी की लाचारी के पीछे की वजह को लेकर दोस्तों बहुत सारे सवाल उठ खड़े हो रहे हैं कि जब सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने पिछले वर्डिक्ट में यह कह दिया कि उनकी दंडात्मक कार्रवाई को लेकर हम कतई रोक नहीं लगा सकते, ईडी के पास में पूरी आजादी है, वो जो भी दंडात्मक कार्रवाई है गिरफ्तारी के अलावा और कुछ भी वो सारी चीजें कर सकते हैं। लेकिन ईडी के सूत्र इस तरीके के दोस्तों जो है स्टेटमेंट देते हुए दिखाई दे रहे हैं, इस तरीके के एनआईए की तरफ से एएनआई की तरफ से दरअसल ट्वीट किया गया और उसमें बताया जा रहा है कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट को कुछ भी अता पता नहीं है कि कहां पर Anil Deshmukh छिपे हुए हैं। अनिल कई बहुत सारे लोग मुझे भी दोस्तों कमेंट करते रहते हैं, मैंने तमाम जो है सोशल मीडिया पर पोस्टें भी देखी, वीडियोस भी देखे जिसमें लोग ये दावा कर रहे हैं कि Anil Deshmukh जो है भागने की तैयारी कर रहे हैं। कई लोग तो यहाँ तक दावा ठोक देते हैं कि वो जो है देश छोड़कर भागने की तैयारी कर रहे हैं। हालांकि इन सारी पोस्टों को सोशल मीडिया पर हवा दी जा रही है, लेकिन जो ऑथेंटिकेशन है दरअसल उनकी कुछ भी नहीं है, इसलिए अभी ये कहना कि Anil Deshmukh देश छोड़कर भाग रहे हैं या कुछ भी है वो अभी ठीक नहीं होगा। लेकिन दोस्तों ये कहीं ना कहीं बहुत सारे सवाल खड़े करता है कि सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आ जाने के बाद भी, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सीधे तौर पर यह कह देने के बावजूद भी कि उनके खिलाफ में कार्रवाई की जाए, उनकी पिटीशन को लेकर कोई भी राहत नहीं दी गई थी, इसके बाद भी Anil Deshmukh जो है अपनी चलाते हुए दिखाई देते हैं। चौथे समन में भी वो वहां पर नहीं पहुंचते हैं और उल्टा ईडी के ऊपर आरोप लगा देते हैं कि वो उन्हें जो है प्रताड़ित कर रहे हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने एक भी बार अभी तक Anil Deshmukh से पूछताछ नहीं की है, तो ऐसे में Anil Deshmukh की प्रताड़ना कैसे हो गई ये भी समझ में नहीं आता है। तो दोस्तों अब Anil Deshmukh गिरफ्तारी के डर से दरअसल अब कहां पर छिपे बैठे हैं ये अब ईडी पता लगाने की कोशिश कर रही है। और फिलहाल जो ईडी की तरफ से अपडेट निकलकर सामने आ रहा है इस पूरे के पूरे मामले में वो ये है कि ईडी को अभी कुछ भी पता नहीं है कि Anil Deshmukh कहां हैं। यानी कि दोस्तों कह सकते हैं कि फिलहाल Anil Deshmukh लापता है, गिरफ्तारी के डर से जो है अंडरग्राउंड है। अब वो कहां पर छिपे बैठे हैं ये तो Anil Deshmukh जी बता सकते हैं या फिर उनके वकील, क्योंकि इससे पहले जो दोस्तों ईडी की तरफ से रेड मारी गई थी वो पुश्तैनी जगहों पर जाकर, जहां पर जो है देशमुख के जो है और दूसरे पूर्वज रहा करते थे, वहां पर जाकर इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने रेड मारी थी, सर्च ऑपरेशन चलाया था, वहां पर तमाम प्रॉपर्टी को जो है सीज किया था, तकरीबन साढ़े चार करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी बताई जा रही थी। तो लेकिन वहां पर दोस्तों Anil Deshmukh नहीं मिले थे। तो Anil Deshmukh जो है अब पता नहीं गिरफ्तारी के डर से कहां पर छिपे बैठे हुए हैं, ये एक बहुत बड़ा जो है सवाल उठ खड़ा हो रहा है, क्योंकि ईडी ने समन भेजा, अब जब समन को जो है उनका जवाब नहीं आया, वो नहीं पहुंचे, तो जाहिर सी बात है ईडी दूसरे एक्शंस लेना चाहेगी। लेकिन Anil Deshmukh जो है एक तरीके से लापता हो गए जैसे ईद का चांद। बहरहाल जो Anil Deshmukh डरकर दोस्तों छिप चुके हैं और ईडी की तरफ से लाचारी भरा दरअसल ये बयान आ रहा है कि उन्हें पता नहीं है कि Anil Deshmukh कहाँ हैं, और वो ये लाचारी दिखा रहे हैं कि चलो आज जो सुनवाई चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, कम से कम आज के वर्डिक्ट के बाद में शायद Anil Deshmukh जो है उनके साथ में कॉपरेट करेंगे पूछताछ के दौरान। तो इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।